अस्सलाम अलेकूम कैसे हैं आप सब आई होग की ठीक होंगे अलुम दिल्ला से हम भी ठीक हैं चलते हैं अन्यूंकी किचन में आज बनाने वाले हैं हम दही बड़े इसके लिए हमने वरत दाल को पीश के यानि की ग्राइंड करके रखे हुए थे इसमें हमने दो चमच सूजी गोटा जीरा चमच में और पीसे अगे दरखे प्रॉसेस आपको दिखाते हैं हमने दही ले लिए हैं अब इसमें दही में एक चमच नमक एट करेंगे चीनी है हमने दो चमच चीनी आट की और एक कप पानी अच्छे से थोड़ा से मिक्स कर लेंगे दही को हम थोड़ा से पतला रखेंगे क्योंकि जब बड़ा चान कर डालेंगे तो दई हमारे सुखे ना अब अब हम दढ़ी को तड़का लगाएंगे देखिए हमने जीरा और सुखे मिरचे इसका लिए इसको हम गरम मसाला बनाएंगे क्योंकि दिखा है इसलिए हमने दो मिरचे लिए है आगे की प्रोसेस आपको दिखाते हैं गयस में हमने पतीला चड़ा दिये हैं गरम होने के लिए अब हम इसमें मस्टर ओल एक चमज डालेंगे तड़का लगाने के लिए इसको अच्छा से गरम होने देंगे देखिए हमने सुखा मिर्चा जीरा सरसोन ले लिए हैं तड़का लगाएंगे इसको कड़ी पता डालेंगे घर में दई बड़ा बनाने से बहुत ज्यादा ही टेस्ट बनता है मार्केट से अच्छे बनते हैं इसको अच्छा से फ्राई करना है तब ही जाके तड़का लगाएंगे सरसोन जीरा को अच्छा से फ्राई कर लेंगे तड़का लगा देंगे अब हम इसको ढग देंगे देखिए हमने ऑईल चड़ा दिये हैं गरम होने के लिए प्राई है और हमारे अब गरम होच चुके अब हम इसमें एक-एक करके बड़ा एट करेंगे अ आएह है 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 हुआ है है उर यह आए अ झाल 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 दाई में डाव एट करतेंगे इसको अब हम इसमें गरम मसाला एट कर देंगे देखिए दई गाड़े होने लगे हैं बड़े जो है पूरा खीचिली है देखिए हमने सुखे बड़े रखे हुए है इसको दही में नहीं डाले है इसको हम लोग ऐसी खाएंगे गरम मसाला चाट मसाला डालके यह भी बहुत टेश्ट लगते हैं कि खाने में बहुत ही टेश्ट लगते हैं गरम-गरम फ्राइक करें और खाईए कि देखिए हमारे स्पेशल दई बड़ा बन के तायार है एक बार इसको घर में जरूर प्राइक करिए बहुत मजिली बनी है अगर मेरी रेसिती अच्छा लगा ति मेरे चैनल को सब्स्राइब करिए लाइक करिए कमिट करिए फिर मिलते हैं नेस्ट ब्लॉक में तब तक ल